हमारी सोच हमारी सबसे बड़ी ऐसे टोती है और हमारी सोच हमें वो सारी चीजे करा सकती है जिसके लिए हम सपने देखते है हाई अबरीवन आई वल्कम यू ओल एज आस्ता डिफेंस एकेड़ी इस्टूजिन अगर आपकी सोच है कि आपको इंजिन एफोर्स में जाना है या इंजिन नेवी में जाना है और अपना कर्यर जो है वो इंजिन डिफेंस सर्विस में ही बनाना है तो आज मैं आपको बता दू कि आस्ता एजुकेशन और पब्लिकेशन हाउस आपके लिए एक ऐसा प्लैटफॉम लेके आया है एक ऐसी अपोर्चुनिटी लेके आया है जहाँ पर आ करके आपनी सोच को हकीकत में बदल सकते है और इन सर्विस में सेलेक्शन पा सकते है स्टुडेंट अगर मैं बात करू हमारी ट्रेनिंग की तो हम यहाँ बच्चों को बहुत ही डिफरेंट तरीके से ट्रेन करते हैं हमारी आपर बच्चे जो है वो घर से अपडाउन नहीं करते बल्कि केंपस में ही रहते हैं और उनको सारी फैसिलिटीज घर जैसी केंपस में ही मिलती है जो हमारा मोटेव है वो बच्चों को लेकर के यह रहता है कि जब भी कोई बच्चा हमारे यहां आए तो वो सिर्फ रिटेन एक्जाम कॉलिफाय करके घर पर वापस नहाँ जाए बल्कि जब भी वो हमारे यहां पर आए तो वो इस तरीके से ट्रेनिंग ले इस तरीके से प्रपरेशन करे कि जब वो अपने घर जाए तो सिर्व वर्दी में जाए, अदर्वाइज ना जाए और इसी रीजन से हम बच्चों को अपने कैंपस में उन सबी चीजों की प्रेपरेशन कराते हैं जो कि उनके सेलेक्शन के लिए बहुत ज़रूरी है हमारे आपर बच्चों को रिटिन के साथ साथ फिजिकल की ट्रेनिंग भी कराई जाती है जीडी की प्रेपरेशन भी कराई जाती है इंजब यू की तेयारी भी कराई जाती है वो सारे पैरमीटर्स जो की सेलेक्शन के लिए जरूरी है सबी parameters के लिए बहुत ही specialized तरीकी से training दी जाती है medical की रेविया में student को कुछ guidance प्रोवाइड करते हैं कुछ बाते ऐसी बताते हैं जिसके basis वे वो अपना medical exam निकालते हैं यहाँ पर admission लेने से पहले हम बच्चे का medical का pre check up करते हैं अगर उनमें कोई कमिया है तो हम उनको पहले ही बता देते हैं और वो कमिया अगर उनकी ठीक हो सकती है तो हम उसका treatment भी उनको बता देते हैं और वह जिसभी service में इन कमयों के साथ eligible है हम उनको सभी चीज़ों की तियारी कराते हैं सो इस्टुडेंट आपको में बता दू कि हमारे दोनों ही डारेक्टर इंजिन एफोर से एंज इंजिन नेवी से ब्लॉं करते हैं तो बच्चों को उस तरीके का डिसिप्लेन सिखाते हैं जो कि उनोंने अपने सर्विसस में रहे करके सीखा है और यहां पर बच्चों की सेलफ स्ट्डि पर भी उतना ही जादा ध्यान दिया जाता है उतना ही जादा फोकस किया जाता है जितना की क्लास्टूूम ट्रेइन पर सो इस्टूडेंट आपको इस्क्रीन पर तो दिखाए दे रहा होगा जो की फोटोग्राप्स हैं कुछ आज से एजुकेशन एंड पॉब्लिकेशन हाउस की जो की भारत का सबसे बड़ा आवास में कोचिंग सेंटर है रेसिडेंशल कोचिंग सेंटर है तो इस्टूडेंट हम यहाँ पर इस्टूडेंट को ट्रेनिंग प्रवाइड करते हैं और कितने सारे सेलेक्शन हमारे यहां से इन सर्विसेज में होते हैं सो थैंक यू सो वीरी मच और हम आइस दे